स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे कि Quantitative Research में हम टॉपिक कैसे सेलेक्ट करते हैं। तो टॉपिक सिलेक्शन हाँ में वो बेशक क्वांटिटेटिव रिसर्च हो, क्वालिटेटिव रिसर्च हो या मिक्स मेथड रिसर्च हो, कोई भी रिसर्च आप कंडक्ट कर रहे हैं, सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसकी आपको समझने की ज़रूरत है एज अ सोशल साइंटिस्ट और एज अ सोशियोलॉजिस्ट, वो ये चीज़ है कि आपको अपना एरिया ऑफ इंटरेस्ट पता होना चाहिए कि as a researcher, as a social scientist आप किस एरिया ऑफ रिसर्च में काम करना चाहते हैं। आ, हम आ, हर चीज़ को तो स्टडी नहीं कर सकते, तो इसलिए हमें आ, अपना एरिया ऑफ इंटरेस्ट जो है वो डिसाइड करना पड़ता है। जैसे कि अगर सोशियोलॉजी में ही बात करें तो सोशियोलॉजी के बहुत सारे आ, जो है एरियाज़ हैं, जैसे अर्बनाइजेशन है, अर्बन सोशियोलॉजी जिसको हमें हम इसको स्टडी करते हैं, sociology of health and illness है, क्रिमिनोलॉजी है, सोशियोलॉजी ऑफ जेंडर इश्यूज़ है, सोशियोलॉजी ऑफ डिवियंस है, सोशियोलॉजी ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर है। तो आप uh, किस सोशल चेंज है, कल्चरल चेंज है, तो आप किस चीज़ को स्टडी करना चाहते हैं as academic and researcher. सबसे पहले हमें अपना इंटरेस्ट देखना पड़ता है और इंटरेस्ट जो है वो एक तरह से एज एन एकेडमिक और एज अ रिसर्चर आपको डेवलप करना पड़ता है और आपको एक अपना लाइन ऑफ रिसर्च जो है वो डिसाइड करनी पड़ती है। तो जब आप एक दफ़ा अपना एरिया ऑफ इंटरेस्ट डिसाइड कर लेते हैं तो फिर हम ये देखते हैं कि what social issues pertain to this particular field of study, कि जो आप का एरिया ऑफ इंटरेस्ट है उसमें किस तरह के सोशल इश्यूज़ हैं with reference to your community. जैसे कि मैं अगर अर्बनाइजेशन की बात करूं तो अर्बनाइजेशन में अगर हम इसको स्पेसिफिकली पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में देखें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग जो है वो स्क्वाटर सेटलमेंट्स में रहते हैं, स्लम्स में रहते हैं, वो बहुत सारे मसाइल का शिकार हैं। पावर्टी हमारे अर्बन सेंटर्स में बढ़ती चली जा रही है, क्राइम बढ़ता चला जा रहा है, हेल्थ एंड सैनिटेशन के इश्यूज़ हैं, आ, हमारे क्लाइमेट का जो चेंज की वजह से भी ये जो अर्बनाइजेशन है इसकी वजह से हमें कुछ स्मोक जैसे इश्यूज़ का सामना है। तो हमें ये देखना पड़ता है कि हम इनमें से किस रिसर्च और सोशल प्रॉब्लम के ऊपर अपनी स्टडी को कंडक्ट करेंगे। फिर जब हम एक दफ़ा अपनी कोई सोशल प्रॉब्लम डिसाइड कर लेते हैं तो हम देखते हैं कि स्टेट लेवल पर, रीजनल लेवल पर और ग्लोबल लेवल पे उसके ऊपर क्या काम हुआ है।
जैसे कि हम अगर स्टडी कर रहे हैं अर्बन नाइजेशन में स्क्वाटर सेटलमेंट को या स्लम्स को, तो स्टेट लेवल पे क्या उस पर कोई पॉलिसी बनी है, स्टेट लेवल पे क्या उस पर कोई प्रोग्राम शुरू हुआ है कि नहीं हुआ है, रीजन में क्या हो रहा है, यानी आपके रीजन में उसके ऊपर क्या हो रहा है, ग्लोबल लेवल पे दुनिया उस इशू को कैसे एड्रेस कर रही है। तो आप इस चीज़ को आ, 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 इस तीनों लेवल पर देखते हैं। फिर हम उसी इशू से रिलेटेड लिटरेचर रिव्यू करते हैं। लिटरेचर रिव्यू दो तरह का हम मेनली कहते हैं, थ्योरेटिकल रिव्यू और एम्पिरिकल रिव्यू। यानी उस इशू के ऊपर कोई जो थ्योरीज़ हैं, सोशलॉजिकल थ्योरीज़, उनको स्टडी करते हैं और जो रिसर्चर्स कंडक्ट हुई हैं उनको हम रिव्यू करते हैं कि उनकी फाइंडिंग्स क्या हैं और उन्हीं फाइंडिंग्स की बेसिस पर हम अपना कोई रिसर्च क्वेश्चन बनाने में कामयाब होते हैं। तो जब हम इस चीज़ को इस लेवल पर स्टडी कर लेते हैं तो फिर हमें जो है ये पता चल जाता है कि रिसर्च गैप क्या है। जब आप आइडेंटिफाई कर लेते हैं रिसर्च गैप, उसके बाद आपने statement of the research problem या जिसको हम प्रॉब्लम स्टेटमेंट कहते हैं वो लिखनी होती है। अपने स्टडी ऑब्जेक्टिव्स को फाइनलाइज़ करना होता है, अपने रिसर्च क्वेश्चंस को फाइनलाइज़ करना होता है और रिसर्च क्वेश्चंस की बेस पर आपने हाइपोथेसिस क्रिएट करने होते हैं और ये भी बताना होता है कि इस स्टडी की क्या सिग्निफिकेंस है। तो ये सारा जो चीज़ें हैं ये हम जब Research Topic सेलेक्ट करते हैं तो उस Research Topic सिलेक्शन के बाद जब हम उसको उसके ऊपर प्रपोज़ल बनाते हैं तो उस लेवल पे हमें ये चीज़ें बतानी पड़ती हैं। तो हम आगे के मॉड्यूल्स में इनके ऊपर फ़र्दन फ़र्दन बात करेंगे कि ये क्या है और इसको कैसे कंडक्ट करते हैं।